Hello dosto, स्वागत है आप सभी का हमारे चैनल Trakin Pankaj में। तो vivo Z1 Pro में android 10 update के बाद एक सेकंड FOTA Update आया था, उसमें भी कुछ बग्स हैं जो कि मैंने दो दिन बाद उसको चलाया तो पता चला है ये बग्स। तो मैं आप लोग को इस video में प्रूफ के साथ बताऊंगा, आप इस video को लास्ट तक देखें, सारे इस video में आपको इन्फॉर्मेशन मिल जाएगी। चलिए video को शुरू करते हैं। चलते हैं सबसे नंबर वन में हॉटस्पॉट ऑन करके रखने में प्रॉब्लम आ रही है, जो कि मैंने
वाई टी स्टूडियो और यूट्यूब एप्लीकेशन
नेट होते हुए भी ये कनेक्ट नहीं होती है, एरर हो जाती है।
और अपने मोबाइल को यहाँ रोटेट कर ले जिससे कि आपको बिग स्क्रीन में अच्छे से दिखे। यहाँ देख सकते हैं कि मैंने वाई टी स्टूडियो को ओपन कर लिया है।
नेट भी मैं दिखा देता हूँ ऊपर में कि फोर जी नेटवर्क से कनेक्ट है और यहाँ टेथरिंग हॉटस्पॉट एक्टिव है, जो कि अभी ऑन ही किया हूँ, उसमें कोई भी यूजर कनेक्ट नहीं है। मैं नीचे से स्लाइड करके आपको दिखा देता हूँ कि मेरा वाईफाई हॉटस्पॉट एक्टिव है और डाटा ऑन है, और अभी देख सकते हैं कि फिर भी एरर आ रही है।
तो दोस्तों, जब भी आप अपने वाईफाई हॉटस्पॉट को ऑन करेंगे तो उसमें चाहे कोई यूज़र कनेक्ट भी है या नहीं भी है, फिर भी आपको ये प्रॉब्लम आएगी। video को एक लाइक कर दें। तो दोस्तों देख सकते हैं यहाँ पर मैं
जैसे ही वाईफाई हॉटस्पॉट को ऑफ करूँगा तो यहाँ
वाई टी स्टूडियो ओपन हो जाएगी।
तो ये कुछ प्रॉब्लम आ रही है, मुझे दिन भर में कई बार आ जाती है कि मैं वाईफाई हॉटस्पॉट को फिर से ऑन करके इसको खोलूँगा तो फिर तो आराम से ये खुलने लगेगी, कोई दिक्कत नहीं आएगी। मगर कभी-कभी ये ऐसा हो रहा है, मेरे साथ तो बहुत बार हो रहा है। अब देख सकते हैं कि मैं दूसरा आपको डेमो दिखा देता हूं कि यूट्यूब, यूट्यूब में भी आप देख सकते हैं कि सारा चीज़ ऑन हुआ है, यूट्यूब भी नहीं खुल रही है, जो कि मैंने वाईफाई हॉटस्पॉट में कोई भी अभी कनेक्ट नहीं है, एक भी यूजर नहीं है। यहाँ देख सकते हैं यूट्यूब एप्लीकेशन जो कि यूट्यूब ऐप है वो ओपन नहीं हो रही थी।
यहाँ पर टेथरिंग और हॉटस्पॉट एक्टिव है
और यहाँ पे देख सकते हैं कि फिर भी एरर बता रही है। नीचे में वाईफाई हॉटस्पॉट देख सकते हैं कि एक्टिव है, डाटा एक्टिव है। आप देख सकते हैं बार बार एरर बता रही है, मैं रिट्राइव कर रहा हूँ फिर भी नहीं खुल रही है। अब आप बोलेंगे कि इसका डेटा है ही नहीं तो कहाँ से खुलेगा, तो मैं वो भी प्रूफ दिखा देता हूँ कि मेरा में अभी तक डेढ़ जी बी से ज़्यादा डेटा बचा हुआ है। मैं आपको जियो के पास बारह सौ निन्यानवे पर डायल करता हूँ, आप यहाँ खुद देख लें। यहाँ देख सकते हैं कि मैसेज आ चुकी है जियो की तरफ से। मैं आपको दिखा देता हूँ कि यहाँ देख सकते हैं मेरा दो जी बी डेटा है डेली का, मगर उसमें से देख सकते हैं एक point eighty one G B out of two G B day, यानी कि अभी मेरे डेढ़ जी बी से ज़्यादा डेटा पैक है, फिर भी देख सकते हैं नहीं खुल रही है। तो आपको मैं ये भी प्रूफ दिखा दिया हूँ। अब मैं जैसे ही वाईफाई हॉटस्पॉट को ऑफ करूँगा, आप देख सकते हैं मैं रिट्राई पे क्लिक करूँगा तो फिर देख सकते हैं यहाँ पे यूट्यूब खुल चुकी है। अब देख सकते हैं video भी चलने लगी है। ये मैं आपको लाइव दिखा रहा हूँ, जो कि टाइमिंग डेट सभी कुछ सही से दिखा रहा हूँ। आप देख सकते हैं जो कि प्रूफ के साथ मैं दिखा रहा हूँ, जो कि
android 10 में अपग्रेड है। ये देख सकते हैं सेटिंग के
अबाउट में आपको जाकर सारा दिखा देता हूँ। देख सकते हैं यहाँ पे Android 10 इंस्टॉलेड है। फिर मैं आपको सिस्टम से सिस्टम अपडेट में भी दे जाकर दिखा देता हूँ कि मैंने यो सेकंड जो FOTA Update आई थी वो मैंने करके रखा हुआ है। तो आप देख सकते हैं यहाँ अपडेट लॉग में update version Vivo recovery 6.10.2 का अपडेट कर चुका हूँ और फिर उसके बाद में ये वीडियो बना रहा हूँ, जो कि आपको लगे नहीं कि आप ये सब मैं पहले का वीडियो पर दिखा रहा हूँ। आप देख सकते हैं मैं रिट्राई पे क्लिक करूँगा तो अब मैं जैसे ही वाईफाई हॉटस्पॉट को ऑफ करूँगा तो फिर देख सकते हैं यहाँ पे यूट्यूब खुल चुकी है। नेट कनेक्शन से जो चलती है ऐप्स उसमें ये सब प्रॉब्लम देखने को मिल रही है इस अपडेट के बाद। चलते हैं नंबर टू में क्या बग्स है। डेटा ऑन का तो वो डिस्कनेक्ट हो जाती है ऑटोमेटिक कभी-कभी चलाते चलाते बीच में ही। तो यहाँ पे देख सकते हैं कि सिग्नल में ऊपर में आपको मैं सिंबल दिखा रहा हूँ जो कि ब्लिंकिंग कर रहा है, नेटवर्क ऑटोमेटिक कट के आ जाएगी। ये आपको कभी-कभी प्रॉब्लम होगी, बार-बार नहीं होगी, बट मेरे साथ भी कभी-कभी हुई है। जैसे मैं कुछ भी खोलता हूँ या कभी भी ये ऑटोमेटिक ऑन हो जाती है, ऑटोमेटिक ऑफ हो जाती है, मतलब ऑटोमेटिक ही आ जाती है ऑफ होकर डेटा कनेक्शन। तो ये भी एक बग्स है।
यहाँ पर फिर एक बार अपने मोबाइल को रोटेट कर लें।
तो अब चलते हैं हम नंबर थ्री में कि उसमें क्या बग्स है। बैटरी परसेंटेज, जब आप मोबाइल को स्विच ऑफ या रीस्टार्ट करेंगे तो आपको बैटरी परसेंटेज बहुत घट जाएगी। यहाँ आप देख सकते हैं कि 20% बैटरी मेरे अभी मोबाइल में है। यहाँ मैं बैटरी वाला ऐप में भी आपको दिखा रहा हूँ कि 20% बैटरी बचा हुआ है। अब मैं इसको आपके सामने ही इसको रीस्टार्ट करूँगा और बैटरी कितने कम हो जाती है, जो कि बहुत फास्ट एकदम ड्रेन हो जाती है। फिर अब मैं दोबारा फिर उसको करके दिखाऊंगा तो फिर से ड्रेन हो जाएगी। तो यहाँ आप देख सकते हैं कि मैंने फ़ोन को रीस्टार्ट किया और फ़ोन ऑन होगी तो आप खुद देख लीजिएगा कि कितने इसमें प्रॉब्लम आई है बैटरी ड्रेन में। तो मैं आपको दिखा देता हूँ, तो मैं इसको यहाँ अनलॉक कर देता हूँ। फिर आपको दे-, देखिए जूम करके मैं आपको दिखा देता हूँ कि मेरा बैटरी 13% हो गई है। अभी मैं आपको खुद ही अभी थोड़ी देर पहले 20% दिखाया था और मैंने रीस्टार्ट किया और देखिए 13% हो गई, यानी कि 7% बैटरी डाउन हो गई एक मिनट के अंदर। तो ये कुछ प्रॉब्लम आ रही है। अब फिर मैं इसको 13% है, अब मैं फिर इसको आपको सामने रीस्टार्ट करके दिखाऊंगा। तो आप देख सकते हैं कि फिर परसेंटेज घट जाएगी, होगी 1% 2% बट 5-7% एकदम डाउन हो जाएगी। तो आप यहाँ देख सकते हैं कि 11% बैटरी मैंने रीस्टार्ट किया और 11% बैटरी हो गई। तो आप देख सकते हैं कि 2% के यहाँ पे बैटरी डाउन हो गई है। फिर मैं भी आपको दिखा देता हूँ, बैटरी ऐप में जा कर के देख सकते हैं 11% बैटरी हुई है, जो कि मैंने रीस्टार्ट किया आप लोग के सामने। अपना भी एक बार मोबाइल को रीस्टार्ट करके देखिएगा कि बैटरी परसेंटेज ड्रेन होती है या नहीं होती है। तो चलते हैं नंबर 4 में।
जो कि ऐप क्रैश हो जा रही है। यहाँ पे काइन मास्टर ठीक से नहीं चल पा रही है, ठीक से एडिटिंग नहीं हो पा रही है,
हैवी फाइल के साथ एडिट करने में।
क्रैश हो जा रही है। वहाँ पे ओपन करने पे, एडिट में जाने पे वहाँ से थोड़ी देर में क्रैश हो जा रही है। तो ये प्रॉब्लम आ रही है, जिसी के वजह से मैं वीडियो थोड़ा लेट से बना पाया हूँ, क्योंकि मुझे बहुत प्रॉब्लम आ रही थी, बार बार क्रैश हो जा रही थी। तो आप देख सकते हैं ऊपर में काइन मास्टर क्रैशेज, तो ये सब कुछ प्रॉब्लम आ रही है। तो आगे दिखा देता हूँ, देख सकते हैं कि यहाँ काइन मास्टर क्रैश हो रही है बार बार। इस अपडेट को करना चाहिए या नहीं करना चाहिए, मेरा ओपिनियन है कि आपको अभी अगर आप ये सब प्रॉब्लम को नहीं झेलना चाहते हैं तो अभी ये इस अपडेट को मत करिए। मगर इस अपडेट में कुछ बग्स बहुत से ठीक भी हुए हैं, बैटरी भी इम्प्रूव हुई है, बट एक है बैटरी प्रॉब्लम जो कि मैंने अभी आपको बताया। तो आप डिसाइड कर सकते हैं कि क्या आपको करना है अपडेट या नहीं करना है, आपको क्या ये सब प्रॉब्लम अच्छा लग रही है या नहीं लग रही है, तो आप कर सकते हैं अपडेट। और जब तक कि ये अपडेट नहीं करेंगे तो नेक्स्ट अपडेट आप नहीं कर पाएंगे। अगर ये आपको अच्छी इन्फॉर्मेशन लगी है तो लाइक करें वीडियो को, अगर नए हैं चैनल पे तो सब्सक्राइब करना ना भूलें और साथ में बेल आइकन को भी दबा दें ताकि आपको नई वीडियो की नोटिफिकेशन मिलती रहे। Thanks for watching.